हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Home Education में। तो डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे क्लास एट का साइंस है, दूसरा अध्याय है, दूसरा अध्याय है तड़ित और भूकंप, प्रकृति के दो भयानक रूप। यही हमको आज पढ़ना है। जो इसका जो क्वेश्चन आंसर है वो हम इस वीडियो में बताएंगे। आप लोग वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको नहीं समझ में आएगा। तो देखिए, प्रकृति के दो भयानक रूप हमें पढ़ना है, तड़ित और भूकंप। इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो आप जो है किताब में तो है पढ़ लेंगे। अब हम सीधे चलते हैं अभ्यास की तरफ। जो इसका क्वेश्चन आंसर है वो इस वीडियो में हम बताएंगे। तो सबसे पहले हम ये पढ़ लेते हैं, हमने सीखा, ठीक है, ये पढ़ लेते हैं क्योंकि ये बहुत ही अनिवार्य है, पढ़ना जरूरी है। पहला है, वस्तुओं को आपस में रगड़ कर आवेशित किया जा सकता है। आवेश दो प्रकार के होते हैं, धन आवेश और ऋण आवेश। कोई पूछ दे आवेश कितने प्रकार के होते हैं, तो आवेश जो है दो प्रकार के होते हैं, धन आवेश और ऋण आवेश। अगला है, सजातीय आवेश एक दूसरे को विकर्षित तथा विजातीय आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। आगे है, रगड़ द्वारा उत्पन्न विद्युत आवेश को स्थिर आवेश कहते हैं। जब आवेश गति करते हैं तो विद्युत धारा बनती है। जब आवेश गति करते हैं तो क्या होता है, विद्युत धारा बनती है। आगे देखते हैं, बादलों तथा पृथ्वी अथवा विभिन्न बादलों के बीच विद्युत विसर्जन के कारण तड़ित उत्पन्न होता है। तड़ित जीवन तथा संपत्ति को नष्ट करता है। तड़ित जो है जीवन और संपत्ति को जो है नष्ट करता है, क्षतिग्रस्त करता है। तड़ित चाल तड़ित चालक घरों को तड़ित के प्रभाव से बचा सकता है। पृथ्वी के अचानक कांपने तथा थरथराने को भूकंप कहते हैं, ठीक है। कोई पूछ दे भूकंप किसे कहते हैं तो आप बता सकते हैं, पृथ्वी को कांपने, पृथ्वी के अचानक कांपने अथवा थरथराने को हम भूकंप कहते हैं, ठीक है। भूकंप आने की भविष्यवाणी संभव नहीं हो सकती है। भूकंप से बचने के लिए आवश्यक सावधानी बरतना चाहिए, ठीक है। बुक में दिया है, आप लोग पढ़ सकते हैं क्या क्या सावधानियां हैं। तो चलिए अभ्यास की तरफ देखते हैं। अभ्यास क में दिया है, सजातीय आवेश एक दूसरे को डैश डैश करते हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे प्रतिकर्षित।
अब हम यहाँ पे लिख देते हैं प्रतिकर्षित, प्रतिकर्षित, ठीक है। अगला है, ये तो हो गया। अगला है ख नंबर, विजातीय आवेश एक दूसरे को डैश डैश करते हैं तो आकर्षित, यहाँ पे होगा आकर्षित, आकर्षित। विजातीय आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तीसरा है ग नंबर, तड़ित चालक तड़ित से भवन की डैश डैश करते हैं सुरक्षा, यहाँ पे होगा सुरक्षा। तड़ित चालक तड़ित से भवन की सुरक्षा करते हैं। घ नंबर है भूकंप की तीव्रता का मापन डैश डैश स्केल से किया जाता है, तो इसका होगा रिक्टर, ठीक है। भूकंप की तीव्रता का मापन रिक्टर स्केल से किया जाता है। और उसके बाद से आगे देखते हैं जो क्वेश्चन आंसर है इसका वो देखते हैं। क्वेश्चन जो है दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, इसका उत्तर जो है बताएंगे। दूसरा नंबर का रहा है स्वीट, सर्दियों में स्वेटर उतारते समय चिट चिट की आवाज़ होती है क्यों? तीसरा है, चौथा है, पांचवा है। तो हम अब चलते हैं दूसरा का आंसर देखते हैं, इसका उत्तर कैसे होता है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, सर्दियों में स्वेटर उतारते समय चिट चिट की आवाज़ होती है कैसे, ठीक है। तो इसका उत्तर इस प्रकार लिखेंगे आप लोग, सर्दियों में स्वेटर उतारते समय चिट चिट की आवाज़ होती है क्योंकि ऊनी स्वेटर हमारे शरीर से रगड़ रगड़ाने पर आवेशित हो जाता है। जब उन कपड़ों को हम अपने शरीर से अलग करते हैं तो आवेशों के आकर्षण और प्रतिकर्षण के कारण चिटचिट की आवाज़ जो है सुनाती है। अब अगला क्वेश्चन जो हम देखते हैं प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है, जब हम विद्युत दर्शी के ऊपरी भाग को छूते हैं तो वह अपना आवेश खो देता है, व्याख्या कीजिए, ठीक है। इसका उत्तर देख लेते हैं। इसका उत्तर है, जब हम विद्युत दर्शी के ऊपरी भाग को छूते हैं तो वह अपना आवेश अपना आवेश खो देती है, क्योंकि हमारा शरीर विद्युत का सुचालक है। अतः जब हम विद्युतदर्शी को छूते हैं तो इसका आवेश हमारे शरीर से पृथ्वी में चला जाता है, जिसके कारण विद्युतदर्शी अपना आवेश खो देती है। ठीक है, अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन कर रहा है, प्रश्न कर रहा है, भूकंप मापी का चित्र बनाकर उसके मापन विधि को लिखें। भूकंप मापी चित्र आपको बनाना है और उसके मापन विधि को लिखना है। तो इसका उत्तर देख लेते हैं। इस प्रकार आप लोग लिख लीजिएगा और भूकंप मापी का चित्र जो है बना लीजिएगा। तो देखिए यही है भूकंप मापी चित्र। इसी चित्र को आप लोग बना लीजिएगा और इसकी जो मापन विधि है वो आप लोग लिख सकते हैं इसमें से देखकर। ठीक है, तो चलिए उत्तर की तरफ चलते हैं। तो इसका उत्तर होगा रिएक्ट रिक्टर स्केल भूकंप की तीव्रता मापने का यंत्र है जो भूकंप की तरंगों को मापता है। इस स्केल से, इस स्केल में एक से नौ तक मापन बिंदु होते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला कह रहा है क्वेश्चन, प्रश्न, तड़ित तथा भूकंप से अपनी सुरक्षा के उपायों का वर्णन कीजिए। तड़ित और भूकंप से जो सुरक्षा से बचने की जो उपाय है वो आपको लिखना है। तो सबसे पहले आप लोग लिख लीजिएगा तड़ित से बचने का उपाय, यही लिख लीजिएगा। तो यही है तड़ित से सुरक्षा। ठीक है, यही आपको लिखना है। तो चलिए हम एक बार पढ़ लेते हैं। तड़ित झंझा अथवा तूफान के समय खुला स्थान सुरक्षित नहीं है। दूसरा है किसी घर अथवा छत के अंदर की जगह की सुरक्षित स्थान है। अगला है यदि आप किसी बस, कार आदि में यात्रा कर रहे हैं तो उसकी खिड़कियां, दरवाजे आदि बंद कर उसके अंदर रहना ही सुरक्षित है। ठीक है, उसके बाद से जो है आप लोग पढ़ लीजिएगा। अब हम आगे चलते हैं। तो आप लोग ये पढ़ लीजिएगा भूकंप से बचाव, ये आपको लिखना है उसमें। ठीक है, अब हम फिर मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। वीडियो अच्छा लगे तो आगे शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching my video.